Hello friend, welcome to health care hub channel. आज हम वीडियो पर चीज़ खाने के फ़ायदों के बारे में बात करते हैं, लेकिन इससे पहले एक बार आपको याद दिलाऊं, अगर आप चैनल पर नए हैं और आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ज़रूर कर लें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो की जानकारी आप तक पहुंच सके। साथ ही जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो आइए हम चीज़ खाने के फ़ायदों के बारे में बात करते हैं। अमूल चीज़ पायसीकारकों और द्वितीय श्रेणी के संरक्षक में है। इसे माइक्रोबियल रेनेट का उपयोग करके श्रेणीबद्ध गाय या भैंस के दूध से बनाया जाता है। Amul pasteurised process cheddar cheese sodium citrate, common salt, citric acid और अनुमत प्राकृतिक रंग एनाटो से बनाया जाता है। इसमें कैल्शियम, फास्फोरस जैसे तत्व दांतों को मजबूत, लंबे समय तक स्वस्थ बनाते हैं और दांतों को खराब होने से रोकते हैं। चीज़ में भरपूर मात्रा में प्रोटीन पाया जाता है। यह मसल्स बनाने में मददगार होने के साथ साथ वजन कंट्रोल करने में भी सहायक है। अमूल चीज़ को सीमित मात्रा में रोज़ खाया जा सकता है। इसमें प्रोटीन की मात्रा काफ़ी अधिक होती है, जो इसे बॉडी बिल्डरों के लिए एक बेहतरीन भोजन बनाती है। चीज़ में मौजूद पोषक तत्व आपके इम्यूनिटी को मजबूत बनाता है। इसमें मौजूद गुड बैक्टीरिया आपके आंतों की सेहत को दुरुस्त रखता है। इसके अलावा इसमें कुछ ऐसे प्रोबायोटिक गुण पाए जाते हैं जो शरीर की प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत बनाता है, जिससे शरीर किसी भी तरह के इन्फेक्शन से आसानी से लड़ सकता है। वजन बढ़ाने में चीज़ अहम भूमिका निभा सकता है। चीज़ में प्रोटीन, कैलोरी और वसा भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं, जो आपके वजन को बढ़ाने में मददगार साबित हो सकते हैं। इसके साथ ही चीज़ हड्डियों को मजबूत करने का काम करता है। इसके कारण ऑस्टियोपोरोसिस जैसे हड्डियों से संबंधित रोगों को दूर रखने में मदद मिल सकती है। ऑस्टियोपोरोसिस में हड्डियां कमज़ोर हो जाती हैं और उनके टूटने की आशंका बनी रहती है। इसके अलावा चीज़ का सेवन करने से कोलोरेक्टल व ब्रेस्ट कैंसर आदि से बचा जा सकता है। चीज़ में कैल्शियम व विटामिन डी जैसे गुण पाए जाते हैं जो कैंसर से हमारी रक्षा करते हैं। इसके अलावा गर्भावस्था के दौरान सॉफ्ट चीज़ के जगह हार्ड चीज़ का सेवन करना ज़्यादा सुरक्षित हो सकता है। चीज़ में कैल्शियम, विटामिन और मिनरल भरपूर मात्रा में होते हैं जो भ्रूण की हड्डियों की संरचना में मदद कर सकते हैं। साथ ही जन्म दोष की समस्या से भी छुटकारा दिलाने का काम कर सकता है और अनिद्रा की समस्या से राहत पाने के लिए भी चीज़ का उपयोग किया जा सकता है। चीज़ पराठा या फिर चीज़ पिज़्ज़ा जो कि अगर गेहूं के आटे से बना होता है तो यह आपको फ़ायदा दे सकता है। साथ ही अगर चीज़ सैंडविच ब्राउन ब्रेड का उपयोग करके करें तो यह भी आपको फ़ायदा दे सकता है।
साथ ही अगर इसको उबली हुई और हल्की फ्राइड सब्जियों के साथ लिया जाता है तो फाइबर भी मिल सकता है। चीज़ को स्वस्थ तरीके से खाया जा सकता है, इससे वज़न बढ़ने का जोखिम भी कम हो जाता है। चीज़ में फाइबर नहीं होता, इसलिए इसका अधिक सेवन कब्ज की समस्या का कारण बन सकता है। साथ ही अगर वज़न कम करना चाहते हैं तो चीज़ का ज़्यादा सेवन न करें और डायबिटीज़ के रोगी भी चीज़ का सेवन बहुत सीमित मात्रा में करें या फिर ना करें।